हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है स्टीम कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है स्टीम और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट या सेकेंड ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं स्टीम का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टॉप पे ही दिख जाएगा Install Steam, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक भी आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा Install Steam, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से किसी एक के ऊपर आप क्लिक कर लीजिएगा। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर ही क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए, इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आप अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि आप इसको सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो सी ड्राइव सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको किसी और ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना है तो यहाँ से ब्राउज करके आप कोई और ड्राइव सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अपने हिसाब से ड्राइव सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप जो भी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हो वो ड्राइव यहाँ पे आप सेलेक्ट करके और यहाँ पे आप ओके करके और पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि आप इसको टिक मार्क रखना चाहते हैं तो आप रख भी सकते हैं, या नहीं तो आप इसको हटाना चाहते हैं तो यहाँ से आप हटा भी सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, फिनिश के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा।
अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते तो कहीं और कॉपी करके इसको सेव करके रख लीजिएगा, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिलीट कर भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किया प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन है या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं फर्स्ट टाइम इस तरह से अपडेट होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। अपडेट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपका आईडी पहले से बना हुआ है तो यहाँ से क्लिक करके आप लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपका आईडी यहाँ पे नहीं बना हुआ है तो यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करके नया आईडी आप क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से साइन इन कर लेना है। यहाँ पे आपको यूजर नेम डाल देना है, यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ से साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद उसके अंदर जो भी गेम आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जो भी गेम आप इंस्टॉल करना चाहते हैं इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो स्टीम लैब का आप लाइब्रेरी देखना चाहते हैं वहां से आप लाइब्रेरी देख सकते हैं। और भी बहुत सारा चीज यूज होता है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.